हेलो दोस्तों इस चैनल हेल पीपी में आप सभी का स्वागत है आज का डिक्टेशन हम दैनिक जागरण और हिंदुस्तान के एडिटोरियल से बोलेंगे जिसकी गति सीमा 80 से 100 सब्द प्रती मिनट की रखी जाएगी डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं ठीक तीन सेकिंड के पहौल को दूर करने के लिए कॉर्पोरेट टेक्स घटाने के वित्त मंतरी निर्मला सीता रमन के फैसले पर उध्योग जगत से लेकर सेर बाजार ने जैसी उत्साहा जनक प्रतिक्रिया व्यक्त की उससे यह अपने आप साबित हो जाता है कि व्यापक असर वाला एक बड़ा कदम उठा लिया गया है यह फैसला भारतिय उध्योग जगत के साथ वैस्विक कारोबारियों को भी आकरसित करने वाला तो है ही आर्थिक सुस्ती को दूर करने और साथ ही भारतिय अर्थ विवस्ता के परती सकारातमक सोच का संचार करने वाला भी है इस फैसले के तहत कॉर्पोरेट टेक्स 30 फीसदी से घटा कर 22 फीसदी कर दिया गया है इसके साथ ही मैनुफेक्चरिंग सेक्टर की नई कमपनियों के लिए टेक्स 25 फीसदी से घटा कर 15 फीसदी कर दिया गया है करीब करीब सभी यह मान रहे हैं कि इस बड़े फैसले के अपेक्षित परिणाम सामने आएंगे लेकिन यह सरकार के साथ उद्योग जगत को भी सुनुश्चित करना चाहिए कि ऐसा वास्तव में हो और उसका लाब आम आदमी को रोजगार के बढ़ते अवसरों के रूप में मिले अर्थ विवस्ता को गती देने के लिए यह आवस्यक ही नहीं अनिवार्य है कि उद्योग धन्दों की बढ़त के साथ ही रोजगार के नए अवसर भी उत्पन्न हो इससे ही मांग बढ़ेगी और अर्थ विवस्ता गती एक अर्षे से कॉर्पोरेट टेक्स में कमी की मांग कर रहा था ताकि वहो वैस्विक परती इस परदा का सामना कर सके लेकिन यहो मांग पूरी करने के बजाए इस वर्ष आम बजड में ऐसे परावधान कर दिये गए जिससे कारो बारी हतो साहित हुए सायद इसी कारण वित्त मंतरी के फैसले को भूल सुधार की संग्या देने के साथ ही यहो भी कहा जा रहा है की अपने देश में मुश्किल वक्त में ही बड़े कदम उठाए जाते हैं यहो जरूरी है की मुश्किल वक्त की आहट समय रहते महसूस की जाए यहो पहला सबसे बड़ा और सायद सबसे कड़ा प्रहार है सुकुरवार को केंद्र सरकार ने जिस तरह से कमपनी कर में कटोती की वहो बताता है की सरकार अब मंदी को मात देने पर तुल गई है आधार भूत कमपनी कर को सीधे 30 फीसदी से घटा कर 22 फीसदी कर देने में एक तरफ तो देश में कारोबार कर रही कमपनियों को बड़ी राहत मिलेगी और वे इससे हुई बचत का नए निवेस में इस्तेमाल कर सकेंगी दूसरी तरफ इस कटोती ने भारतिय बजार को विदेशी निवेसकों के लिए और आकरसक बना दिया है इस समय अमेरिका और चीन के बीच में जिस तरह का कारोबार युद्द चल रहा है उसमें दुनिया की कई कमपनियां चीन से अपना ध्यान हटा रही हैं ऐसे में जरूरी था कि अपने बजार में कुछ नया आकरसन पैदा किया जाए नई घोसना से कुछ हद तक इसकी उम्मीद की जा सकती है इसके साथ ही सरकार ने नई घरेलू कमपनियों पर लगने वाले कमपनी कर को घटा कर 15 फीस दी कर दिया है यह घरेलू निवेश को बड़ावा देने के लिए एक बड़ा कदम हो सकता है इतना ही नहीं सरकार ने विदेशी संस्तागत निवेश पर पिछले बजट में लगाए गए कर को भी वापस ले लिया है साथ ही कमपनी के सेरों की वापसी खरीद यानि बाई बैक पर लगा कर भी खतम कर दिया है जाहिर है इसमें एक तो संस्तागत विदेशी निवेशकों को राहत मिलेगी और दूसरे उन कमपनियों के लिए भी आसानी होगी जो खुद अपने सेरों को बाई बैक करना चाहती है है स्टॉप दोस्तों अगर आपने दिक्टेशन को लिखा है तो इसके ट्रांस्क्रिप्शन के लिए पीडियाफ आपको मारे वर्टसप और ट्रेलिग्राम गुरूप दोनों जगों पर मिल जाएगी और कली इस चैनल का नोटिफिकेशन निकाला है जिसकी वीडियो भी हम ने बनाई है जिसको आपकर आपने भी तक नहीं देखा तो उसकी लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी जाएगी उसे आप वहां से देख सकते हैं